Books That Speak में आप सभी का स्वागत है माई एक सुन्दर सी कॉलोनी में रहती है जिसकी रूप रेखा उन्होंने तयार की थी और उन्होंने ही उसका निर्मान करवाया प्रेम और गूपी वहां लुकाचिपी खिलते है और छुपने की कई जगहों का पता लगाते है सुनते है कहानी माई की बनाई दुनिया Original Story The World That माई Built by Pratham Books कहानी लिखी है नंदिता जैराज चितरांकन अंकिता ठाकुर हिंदी में अनुवात आनन कुमार रॉय कहानी का वाचन आसावरी दोशी 17, 18, 19, 20 सब चिप गए या नहीं? मैं आ रहा हूँ माई की कॉलोनी में लुका चिपी खिलने में मुझे बड़ा मज़ा आता है वहां कई जगहों पर चिपा जा सकता है और मैं उन सभी जगहों को जानती हूँ माई ने इस कॉलोनी को बरसो पहले बनाया था श्ष, प्रेम के आने से पहले मुझे चिपना होगा माई ने ये बास का पुल तब बनाया था जब मा चोटी थी वर्शारुतू में सकॉल पहुँचने का सबसे सुरक्षित रास्ता ये पुल ही है उस समय ये नदी उफान पर रहती है अब तो गर्मी का मौसम है और नदी लगबग सूख चुकी है इसलिए चिपने के लिए इस पुल के नीचे की जगा बड़ी अच्छी है लेकिन मकडी के जालो की वज़ा से आपको चिक आ सकती है अच्छी ओहो लगता है प्रेम ने मेरी आवाद सुन ली इस ज़रोके से सब कुछ दिखता है मैं पालम मा को गायों को चारा देते हुए देख सकती हूँ हमने फूस की उस गोशाला को पिछले साल बनाया था माई ने हमें मिट्टी, फूस और चुने को मिलाना सिखाया था प्रेम और मेरे हाथ मिट्टी से सन गय थे आ, हई ही, चीटी ने मेरे पीछे काट लिया कोई नहीं जगा डूणनी पड़ेगी ये लाइब्ररी हमारी पसंदिदा जगा है इसकी पवन मिनार मुझे बहुत पसंद है माई ने इसे गरम हवा बाहर निकालने के लिए बनाया था जिससे लाइब्ररी और किताबे हमेशा ठंडी रहे श, प्रेम इधर ही आ रहा है माई के दफतर के इस स्टोर रूम में प्रेम मुझे कभी नहीं डूण पाएगा ये दफतर माई की बनाई पहली इमारत है इसकी छट पर उन्होंने रोशंदान बनाया था जिससे धूब भीतर आ सके इस ताक पर माई की पुरानी चीजे रखी है इस तस्वीर में वो कितनी छूटी लग रही है और ये चित्र उन्होंने नए घर के लिए बनाये है माई इन्हें ब्लूप्रिंट यानि खाका कहती है ओहो मुझे प्रेम के गुंगरू की रुण्जुन सनाई दे रही है स्टोर रूम का दर्वाजा खुल रहा है धपा गोपी मैंने तुम्हें पकड़ लिया माई वास्तुकार है अर्किटेक्ट माई छोटे बड़े सभी तरह के घर बनाती है वो बड़े और बहुत छोटे दफ्तर भी बनाती है स्केच और चित्र बनाकर वो देखती है कि इमारते बनने पर कैसी दिखेंगी इस तरह से ब्लूप्रिंट यानि खाका बन जाता है अगर आप भी माई की तरह वास्तुकार बनना चाहते है तो आपको विज्ञान, गनित और वास्तुकला की पढ़ाई करनी पढ़ेगी तो कैसी लगी माई की बनाई है दुनिया और ऐसी बहुत सारी कहानिया सुनने के लिए Books That Speak इस चैनल पर जरूर आईएगा यूट्यूब पर और अलग-अलग पॉड्कास्टिंग चैनल पर वेबसाइट www.booksthatspeak.com मिलते हैं अगली कहानी में बाई-बाई, धन्यवाद